So hey guys, welcome back to the channel. So आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Cryptocurrencies के बारे में। आप में से बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि भाई Crypto currency में कैसे इन्वेस्ट किया जाता है, कैसे इस पे प्रॉफिट बनाया जाता है। मैं इस वीडियो में आपको मिनिमम हंड्रेड रुपीज से इन्वेस्ट करना सिखाऊंगा और आपको लाइव सारा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको इन्वेस्ट करना है, क्या क्या इसका बेनिफिट होगा, सारा लाइव प्रोसेस होगा। सो प्लीज वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप एक लाइक से काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है। So let get straight to the video. तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि Crypto currency आखिरकार होता क्या है। मैं एकदम पहले बेसिक से कॉन्सेप्ट आपका क्लियर करना चाहूंगा, उसके बाद फिर इन्वेस्टमेंट बताऊंगा, क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट पहले क्लियर होना जरूरी है। तो Crypto currency एक तरीके का डिजिटल करेंसी है जिसमें किसी भी गवर्नमेंट या पर्सन का कोई भी कंट्रोल नहीं है। Crypto currency अपने डिमांड के हिसाब से ऊपर जाता है और जैसे इसका डिमांड कम होता है वो नीचे यहाँ पे गिरने लग जाता है। तो ये थोड़ा सा आपको बेसिक यहाँ पे समझ आया होगा। Crypto currency में सबसे ज्यादा फेमस आपने कभी किसी का नाम सुना होगा, वो है आपका bitcoin. लोग जो है bitcoin में इन्वेस्ट करके यहाँ पे लाखों रुपया बना चुके हैं। तो bitcoin का अगर मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बता दूं तो bitcoin में अगर कोई बंदा, यहाँ पे स्क्रीन में आप देख सकते हैं कि bitcoin का 2015 में एक bitcoin का प्राइस था वो था 14,715 रुपया। यानी कि कोई पर्सन अगर 2015 में एक bitcoin परचेस कर लिया होता 14,000 दे के, तो आज अगर आप करंट bitcoin का एक bitcoin का प्राइस अगर आप देखोगे तो एक bitcoin का प्राइस अराउंड 11 लाख रुपया है। मतलब आप समझ सकते हो कि जो बंदा 2015 में एक इन्वेस्टमेंट किया होता मात्र 14,000 समथिंग का एक bitcoin का, तो आज उसका एक bitcoin का प्राइस होता वो समथिंग 11 लाख रुपया यहाँ पे होता। तो ये है bitcoin का हिस्ट्री जो कि आपको मैंने यहाँ पे बताया। और बहुत सारे एक्सपर्ट का भी ये मानना है कि अभी जो bitcoin का करंट जो प्राइस चल रहा है इससे ये काफी ज्यादा ऊपर जाने वाला है, क्योंकि इसका डिमांड काफी ज्यादा यहाँ पे बढ़ते जा रहा है, दिन ब दिन काफी bitcoin का प्राइस इंक्रीज होता जा रहा है। एक मैं आपको चार्ट से बताना चाहूंगा कि लोग अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेसिकली अगर देखा जाए तो लोग एफडी में करते हैं, गोल्ड परचेस करते हैं, म्यूचुअल फंड में करते हैं, स्टॉक मार्केट में करते हैं। तो एक मैं बेसिक से यहाँ पे चार्ट आपको दिखाता हूं। अगर आप गोल्ड में इन्वेस्ट करते हैं तो हार्डली आपको कितना एक से दो परसेंट का यहाँ पे इंटरेस्ट देखने को मिलता है, यानी कि आप एक से दो परसेंट प्रॉफिट में रहते हैं। अगर आप म्यूचुअल फंड में करते हैं तो हार्डली आपका चौदह से पंद्रह परसेंट है। एफडी में पैसा लगाते हैं तो हार्डली आपको छह से सात परसेंट का मिलता है। लेकिन अगर आप bitcoin में पैसा लगाते हो तो इसका इंटरेस्ट रेट आप देख सकते हैं 67 से प्लस है। मतलब समझ सकते हो कि कोई भी आपको फील्ड इतना ज्यादा आपको प्रॉफिट निकाल के नहीं देने वाला है। तो यानी कि आप देख सकते हो कि Crypto currency का यहाँ पे क्रेज कितना ज्यादा बढ़ा हुआ है, लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा पैसा बना रहे हैं। एक चार्ट मैं आपको और भी दिखाना चाहूंगा कि अगर मैं आपको अभी बात कर दूं परफॉर्मेंस के बारे में तो यहाँ पे अमेजन है आपका, एप्पल है, माइक्रोसॉफ्ट है, फेसबुक है, सभी का जो परफॉर्मेंस आप देख सकते हो कि bitcoin से कितना यहाँ पे नीचे चल रहा है, bitcoin कितना यहाँ पे टॉप पर चला गया, आप यहाँ से समझ सकते हो कि इसका डिमांड काफी ज्यादा यहाँ पे बढ़ा हुआ है। तो ये है bitcoin का कुछ यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो कि मैंने आपको समझा दिया। वैसे Crypto currency में बहुत सारे आते हैं, जैसे कि bitcoin तो सबसे पहले मैंने बता दिया, फिर आपका इथेरियम भी आता है। ये सब हम लोग वीडियो के आगे में सारा Cover कर देंगे किसमें आपको इन्वेस्ट करना है, किसमें कितना प्रॉफिट यहाँ पे बनने वाला है। कुछ और आपको हिस्ट्री अगर बता दें तो bitcoin को 2018 में आरबीआई ने India में Crypto currency में इन्वेस्ट करने को बैन कर दिया था।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मार्च 2020 के बाद से इस बैन को हटा दिया है और अब आप इंडिया में Crypto currency में इन्वेस्ट भी कर सकते हो और ट्रेड भी यहाँ पे कर सकते हो। तो ये मैंने कुछ Crypto currency का एक छोटा सा आपको हिंट दिया, कुछ मैंने आपको डिटेल बताया, तो आई थिंक सो आपको सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ आ गया होगा। अब बात रहा कि आखिरकार इसमें इन्वेस्टमेंट कैसे करना है, कि कैसे आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि bitcoin एक अलग करेंसी है और आप लोग अभी जो हम लोग करेंसी यूज कर रहे हैं वो इंडियन करेंसी यूज कर रहे हैं। तो देखो इसके लिए आपको किसी न किसी ऐप का सहारा लेना पड़ेगा, लेकिन मैं आपको कॉइन स्विच रिकमेंड करना चाहूंगा, क्योंकि कॉइन स्विच में आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज से आप जो है यहाँ पे bitcoin या किसी भी Crypto currency में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा यहाँ पे बेस्ट हो जाता है। चलिए मैं आपको लाइव प्रोसेस बताता हूँ इन्वेस्ट करने का या किसी भी Crypto currency को सेल करने का। बाइंग सेलिंग मैंने यहाँ पे दोनों आपको दिखा दूंगा, लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा। तो बेसिक सा कुछ खास नहीं करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉइन स्विच ऐप डाउनलोड करने का मैंने लिंक दे दिया है, वहां पे आप जाके प्ले स्टोर से पहले ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ऐप आप जैसे डाउनलोड करेंगे आपको ओपन करना है तो आपको एक मोबाइल फोन यहाँ पे नंबर डालना होगा। मोबाइल फोन नंबर डालेंगे तो आपके मोबाइल फोन में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे पुट ऑन करना है। आपको यहाँ पे एक पिन सेट करना पड़ेगा चार डिजिट का, जो कि आपको हमेशा लॉगिन करने समय मांगा जाएगा। पिन सेलेक्ट करने के बाद आप जो है कॉइन स्विच के इंटरफेस में आ जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे केवाईसी करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको फुल नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, फिर ईमेल आईडी यहाँ पे डालना पड़ेगा। ईमेल आईडी में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करना है। नेक्स्ट स्टेप में आपको बोला जाएगा कि आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड यहाँ पे वेरीफाई करना है। तो मेक श्योर करिएगा कि पैन कार्ड आपके नाम से ही होना चाहिए। इसमें आपको पैन कार्ड का फ्रंट एंड बैक का यहाँ पे फोटो क्लिक करके डालना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नेशनल आइडेंटिटी वेरीफाई करवाना पड़ेगा। आधार कार्ड के साथ भी बढ़ सकते हैं, तो आधार कार्ड का फ्रंट एंड बैक यहाँ पे आपको अपलोड करना है। उसके बाद आपको बोला जाएगा एक सेल्फी यहाँ पे क्लिक करने के लिए। तो मैक्स टू मैक्स पंद्रह से बीस मिनट में ये वेरिफिकेशन आपका सक्सेसफुल हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप आपको बैंक डिटेल यहाँ पे डालना पड़ेगा, ताकि आपका जो भी यहाँ पे सेलिंग आप करोगे तो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होना चाहिए। तो ये स्टेप करने के बाद अब हम लोग आते हैं बाइंग एंड सेलिंग पे। तो सबसे पहले आपको कॉइन स्विच के वॉलेट में पैसा डिपॉजिट करना पड़ेगा, फिर उस पैसे के जरिए आप कोई भी Crypto currency परचेस कर सकते हो। तो ऊपर में आपको डिपॉजिट आईएनआर का एक ऑप्शन मिलेगा, आप जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अभी मेरा कुछ करंट यहाँ पे बैलेंस हो रहा, क्योंकि मैंने पहले से टेस्टिंग कर लिया हूँ, प्रूफ ले लिया हूँ, उसके बाद ही इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ ताकि आपको कोई भी किसी भी तरीके का प्रॉब्लम यहाँ पे ना हो सके। तो कुछ खास नहीं करेंगे, आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज यहाँ पे पैसा ऐड कर सकते हैं। तो जस्ट आप यहाँ पे हंड्रेड रुपीज लिखेंगे और यहाँ पे डिपॉजिट वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे। पेमेंट ऑप्शन में आपको सारा इंडियन करेंसी देखने को मिलेगा, यानी कि आप यूपीआई के जरिए भी पैसा ऐड कर सकते हैं, बैंक ट्रांसफर करके भी पैसा ऐड कर सकते हैं। तो हम लोग यूपीआई को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, जिसमें आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम से कर सकते हैं। सौ रुपये डिपॉजिट कर दिया है। जैसा आप यहाँ पे डिपॉजिट पे क्लिक करेंगे आपका हंड्रेड रुपीज यहाँ पे कॉइन स्विच के वॉलेट में डिपॉजिट हो जाता है। अब आप इस पैसे से कोई भी Crypto currency परचेस कर सकते हो। तो परचेस करने के लिए यहाँ पे बहुत सारे आपको Crypto currency मिल जाएंगे, लेकिन सबसे ज्यादा फेमस की अगर मैं बात करूँ तो वो है आपका bitcoin है, इथेरियम है, ये सब काफी ज्यादा यहाँ पे फेमस है। तो इन केस अगर आपको bitcoin में इन्वेस्ट करना है तो आप यहाँ पे bitcoin वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले bitcoin का यहाँ पे आपको सारा पोर्टफोलियो दिख जाएगा।
जैसे कि अभी एक bitcoin का वैल्यू क्या चल रहा है वो है आपका eleven lakh seventy nine thousand something एक bitcoin का यहाँ पे वैल्यू चल रहा है। bitcoin अभी लो में नहीं चल रहा है, इसका प्रूफ आप यहाँ पे देख सकते हो। bitcoin अभी 4.33% हाई में चल रहा है। तो अगर आपको बाय करना होगा तो आप यहाँ पे बाय वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे। मिनिमम आप हंड्रेड रुपीज से यहाँ पे bitcoin परचेस कर सकते हो। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे हंड्रेड रुपीज यहाँ पे लिखेंगे और जस्ट यहाँ पे प्रीव्यू बाय पे क्लिक कर लेंगे। इससे क्या होगा कि आपको बताया जाएगा कि आपको हंड्रेड रुपीज में कितना bitcoin यहाँ पे दिया जाएगा। तो जो भी वैल्यू होगा वो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। सबसे बेस्ट बात आपको ये है कि यहाँ पे कोई भी किसी भी तरीके का फी आपसे नहीं लिया जाएगा। तो जस्ट आप यहाँ पे बाय now पे क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पे कॉइन स्विच वॉलेट से तुरंत इंस्टेंट सौ रुपया कट जाएगा और आपको सौ रुपया का bitcoin यहाँ पे दे दिया जाता है। अब आप bitcoin को यहाँ पे चेक करने के लिए, जिसके लिए आपको जो है पोर्टफोलियो वाले सेक्शन में जाना पड़ेगा, जो यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको सारा डिटेल मिल जाएगा कि आपके पास अभी इंडियन करेंसी कितना अवेलेबल है, कितना आपके पास Cryptocurrency अवेलेबल है, सारा शो हो जाएगा। जैसे कि bitcoin का जो भी हमारे पास अवेलेबल है वो यहाँ पे शो हो रहा है। अगर आप इथेरियम परचेस किए होगे तो वो भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे हैंडल भी कर सकते हो कि आपके पास कितना यहाँ पे Cryptocurrency पड़ा हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं किसे आप सेल कैसे कर सकते हैं। आपने जो भी करेंसी यहाँ पे परचेस किया होगा उस पर आप क्लिक करेंगे। इनकेस अगर आपने bitcoin में परचेस किया तो bitcoin पे क्लिक करेंगे। नीचे आप थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे बाय एंड सेल का जो ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पे सेल वाले सेक्शन में क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको बताना होगा कि आपके पास कितना bitcoin है, तो ऊपर में ही आपको दिख जाता है कि आपके पास यहाँ पे कितना bitcoin है, तो आप ये पूरा वैल्यू को यहाँ पे लिख लेंगे। हमारे पास जितना भी अवेलेबल bitcoin था हमने यहाँ पे लिख दिया है। जस्ट हम लोग प्रीव्यू सेल वाले सेक्शन में क्लिक करते हैं। हमें आप देख सकते हो यहाँ पे वन नाइनटी एट रुपया हमारा इंडियन करेंसी में यहाँ पे हमें मिल जाएगा, जिसमें किसी भी तरीके का कोई भी हमें चार्ज देना नहीं पड़ेगा। तो जस्ट क्या करेंगे, सेल नाउ वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे और इंस्टेंट आपका bitcoin जो है वो सेल हो जाता है। जैसे ये सेल हो जाता है, ये सबसे पहले कॉइन स्विच में आएगा क्योंकि ये इंडियन करेंसी में कन्वर्ट होके आता है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे पोर्टफोलियो वाले सेक्शन में चले जाएंगे। और मैं आपको यहाँ पे लिखा मिल जाएगा इंडियन रूपी। इंडियन रूपी में लिखा हुआ यहाँ पे जितना भी पैसा आपको दिख रहा होगा वो सारा पैसा आप जो है बैंक पे विड्रॉ लगा सकते हैं। बैंक पे विड्रॉ लगाने के लिए सबसे पहले बैंक डिटेल अपडेट करना होगा, जो कि मैंने आपको आगे बता दिया, उसी बैंक में आपका पैसा आएगा। जस्ट आप लोग यहाँ पे विड्रॉ वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे। यहाँ पे मिनिमम आप हंड्रेड रुपीज पे ही विड्रॉ लगा सकते हैं, हंड्रेड रुपीज से नीचे विड्रॉ आपका यहाँ पे नहीं लगेगा। तो हमारे पास टू नाइनटी सेवन है तो हम लोग टू नाइनटी सेवन लिख देते हैं और यहाँ पे विड्रॉ पे क्लिक करते हैं। जैसा आप विड्रॉ पे क्लिक करेंगे आपका बैंक डिटेल यहाँ पे फिर से आ जाएगा, आपको वेरीफाई कर लेना, आप इसी में विड्रॉ लगाना है तो आप जस्ट यहाँ पे कंफर्म में क्लिक करेंगे। जैसा आप यहाँ पे कंफर्म में क्लिक करते हैं, पिन आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, जो कि मैंने आपको शुरू में बनाने को बोला था। हमने यहाँ पे पिन भी पुट ऑन कर लिया है। जैसा आप पिन पुट ऑन करते हैं आपके ईमेल आईडी में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करना है। तो हमने यहाँ पे ओटीपी पुट ऑन कर लिया है। जस्ट यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको बोल दिया जाएगा कि आपका विड्रॉ यहाँ पे लग चुका है। ये विड्रॉ हुआ अमाउंट अराउंड 15 से 20 मिनट में आपके बैंक में क्रेडिट हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पे फ्लैश करके बता दूंगा कि कितने देर में मेरे को यहाँ पे क्रेडिट किया गया है। मैंने आपको लाइव प्रोसेस दिखाया कॉइन स्विच के जरिए कि कैसे आप जो है कोई भी Cryptocurrency में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। पैसा इन्वेस्ट करोगे प्रॉफिट बनेगा, फिर डायरेक्टली आप कितने आसानी से बैंक में पैसा को विड्रॉ भी लगा सकते हो। मैंने एकदम लाइव प्रोसेस आपके सामने यहाँ पे बताया है। और सबसे बेस्ट पार्ट तो इस ऐप का मेरे को ये लगा है कि आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज से ही पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो, जो कि काफी बढ़िया यहाँ पे बात हो जाता है। इस ऐप का इंटरफेस भी बिल्कुल सही है, आप आराम से सारा यहाँ पे देख सकते हो कि कौन से Crypto currency का भी वैल्यू कितना चल रहा है, कितना ज्यादा वो प्रॉफिट में चल रहा है वो भी देख सकते हो। उसके बाद प्रोफाइल वाले सेक्शन में आप सारा हैंडल कर सकते हो कि आपका क्या क्या यहाँ पे डिटेल है, बैंक डिटेल अगर आप चेंज करना चाहो तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। मार्केट्स का रेट भी आप देख सकते हैं, जिसमें सबसे टॉप गेनर जो है और टॉप लूजर है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, तो इससे आप एक अंदाज भी लगा सकते हो। उसके बाद पोर्टफोलियो है और उसके बाद होम आपको देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल ये ऐप काफी ज्यादा बेस्ट है Crypto currency में इन्वेस्ट करने के लिए। तो मेरे तरफ से एकदम थम्स अप है, हाईली रिकमेंड है, आप इस ऐप के जरिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। वीडियो डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का डाउनलोड करने का लिंक मैंने आपको दे दिया है। अब कुछ मेन यहाँ पे बात करना चाहूंगा, ओपिनियन देना चाहूंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं कि आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर लीजिए, कुछ मेरा ओपिनियन भी लीजिए, उसके बाद फिर इन्वेस्ट करना तो आपके लिए काफी ज्यादा यहाँ पे बेस्ट हो जाएगा। तो सबसे पहली बात कि Crypto currency कोई गेम नहीं है कि आपने आज पैसा लगाया तो कल जाके आपका डबल हो जाएगा। आपको जो है इसका नॉलेज होना जरूरी है। आप नॉलेज के लिए क्या कर सकते हैं कि जैसे कि अगर आपको bitcoin में इन्वेस्ट करना है तो आप क्या करिए कि bitcoin का हिस्ट्री निकालिए कि प्रीवियस एक सप्ताह में कैसा इसका जो है परफॉर्मेंस रहा है, कितना आपको इसने आपको रिटर्न दिया है। फिर एक सप्ताह के बाद फिर प्रीवियस एक महीना का निकालिए कि एक महीने में किस कैसा इसका परफॉर्मेंस रहा है, कितना ये लॉस में चला है। फिर छह महीना का निकालिए। मतलब कहने का मतलब ये है कि इन्वेस्ट करने से पहले किसी भी Crypto currency में उसका आपको हिस्ट्री निकालना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको अपना भी दिमाग लगाना पड़ेगा कि किसमें आप इन्वेस्ट कर रहे हैं और कितना आपको इन्वेस्ट करना वो आपको खुद से यहाँ पे समझना पड़ेगा। क्योंकि ये Crypto currency ऐसा चीज है जो एकदम अचानक से कभी हाई हो जाता है और अचानक से काफी ज्यादा लो भी हो जाता है। तो ये चीज आपको ध्यान देना है कि कैसे इसका स्टडी आपको करना है, ये आपको खुद समझना पड़ेगा। थोड़ा सा यहाँ पे आप दिमाग लगाइए, थोड़ा सा आप इसका जो है स्टडी करिए, तभी जाकर के आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना है। दूसरा बात आपको ये बताना चाहेंगे कि स्टार्टिंग में आप जो है इसे अच्छे तरीके से आपको सीखना है, समझना है। पहले आप सीखो, समझो, उसके बाद फिर इन्वेस्ट करो। जिसमें सबसे बेस्ट तो मैंने कॉइन स्विच का एग्जांपल दिया कि आप हंड्रेड रुपीज से इन्वेस्ट कर सकते हो, तो आप सौ रुपया से इन्वेस्ट करके कुछ यहाँ पे सीख सकते हो। सौ रुपया इन्वेस्ट करो, पांच सौ इन्वेस्ट करो, उसके बाद पहले देखो कि सौ रुपया पांच सौ इन्वेस्ट करने से कितना आपको रिटर्न मिल रहा है, कैसे ग्राफ लो जाता है, कैसे ग्राफ ऊपर जा रहा है, वो आपको स्टडी करना पड़ेगा। तो सबसे बेस्ट मैंने इसलिए इसे आपको रिकमेंड किया है क्योंकि इसमें आपको हंड्रेड रुपीज से इन्वेस्टमेंट मिल जाता है और I think so hundred rupees का रिस्क तो कोई भी ले सकता है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो कहने का मतलब यह है कि आपको पहले मिनिमम अमाउंट से इन्वेस्ट करना सीखना पड़ेगा, उसके बाद फिर आप हाई अमाउंट में जाना। ऐसा बिल्कुल नहीं कि दस बीस हजार रुपया लगा दो और उसके बाद सोचो कि कल जाकर के वो डबल हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल बात नहीं है। आपको पहले स्टडी करना पड़ेगा, सौ रुपया मिनिमम यहाँ पे इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अगला मैं ओपिनियन ये भी देना चाहूंगा कि कभी भी इसमें इन्वेस्ट करना तो लॉन्ग टर्म को सोच के इन्वेस्ट करना, ऐसा बिल्कुल नहीं समझना कि आज आपने पैसा डाला तो एक महीना बाद निकाल लेंगे तो प्रॉफिट मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आराम से जो है लॉन्ग टर्म बेसिस पे थोड़ा चलो, उतना ही अमाउंट को इन्वेस्ट करो जितना को आप लॉन्ग टर्म में लेकर के जा सकते हो। आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि मैं आपको फिर से बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि ऐसा बिल्कुल नहीं कि दस बीस हजार रुपया तो इंस्टेंट यहाँ पे लगा देना है। आपको पहले रिसर्च करना है, समझना है कि Crypto currency होता क्या है, कैसे ये वर्क करता है। इसके ऊपर आप ब्लॉग पढ़ो, यूट्यूब में वीडियो देखो कि आखिरकार कैसे है, कैसे इसका ब्लॉकचेन यहाँ पे काम करता है, समझना पड़ेगा, उसके बाद इन्वेस्ट करना चाहिए। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि एक ही बार पैसा ज्यादा नहीं लगा देना, पहले समझो Crypto currency क्या है, उसको समझने के बाद ही इस पर इन्वेस्ट करना। तो ये मेरा एक ओपिनियन है और मैं डेफिनेटली अपने तरफ से अगर मैं बोलूँ तो मैं भी इस पर डेफिनेटली इन्वेस्ट करने वाला हूं, ना कि bitcoin में, इथेरियम सब में इन्वेस्ट करूंगा, क्योंकि कुछ ना कुछ सभी bitcoin में लगा के मैं छोड़ देने वाला हूं। क्योंकि आपको मैंने रिटर्न तो दिखाया ना 2015 में क्या रेट था और अभी 2020 में आप कंपेयर करो तो भाई जमीन आसमान का फर्क है। तो समझ रहे हो कि अगर आप आज का आपका 100, 200 या 1000 रुपए इन्वेस्ट किया हुआ वो डेफिनेटली आपको एक साल दो साल बाद बहुत ही ज्यादा देने वाला है। तो डेफिनेटली आप जो इसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। I think so आपको सारा डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाना चाहिए। तो मैंने डिटेल में Crypto currency के बारे में बता दिया क्या है ये और कैसे आप मिनिमम हंड्रेड रुपीज इन्वेस्ट कर सकते हो, वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो वीडियो अगर जरा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं और वीडियो को शेयर करना ना भूले, ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि भाई Crypto currency भी एक अच्छी चीज है जहां पे लोग इन्वेस्ट करके अच्छा खासा यहाँ पे रिटर्न्स ले सकते हैं। तो वीडियो को फैमिली रिलेटिव में शेयर करना भी ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सो मिलते हैं साथ, तब तक के लिए JAI HIND, जय भारत।